नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C Kusum NET classes में। तो आज की वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में bell icon को प्रेस कर लीजिए ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। आज हम लोग बात करने वाले हैं PhD admission टेस्ट के बारे में। तो यदि आपने अब तक पीएचडी में एडमिशन नहीं लिया है तो यह आपके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है। आप इस तीन यूनिवर्सिटी में से किसी का फॉर्म सबमिट कर सकते हैं जिस सब्जेक्ट में आपका सीट खाली है, और तीनों यूनिवर्सिटी एक अच्छी यूनिवर्सिटी है और लास्ट की जो यूनिवर्सिटी वो एक बहुत ही बेहतरीन यूनिवर्सिटी है, है स्टेट यूनिवर्सिटी लेकिन बहुत बेहतरीन यूनिवर्सिटी है। आपको यदि वहाँ मौका मिलता है तो निश्चित तौर पे पढ़ने जाना चाहिए, उसमें सोचने समझने वाली कोई बात नहीं है। तो चलिए फिर सबसे पहले विश्वविद्यालय की तरफ चलते हैं। चलो, सबसे पहला विश्वविद्यालय हमारे पास है, आप देख सकते हो यहाँ पर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर बिहार में लोकेटेड है और इसे नैक के द्वारा रैंकिंग दी गई है, बी ग्रेड है। ठीक है, बिहार में ऐसे बहुत कम यूनिवर्सिटी हैं जिनको रैंकिंग दिया भी गया है, जैसे central university of south Bihar है, नालंदा यूनिवर्सिटी है, इन सबको रैंकिंग मिली है। लेकिन आ, बाकी जो यूनिवर्सिटी है उनकी हालत बहुत खस्ता है, लेकिन नैक ने इसे रैंक में रखा है तो बी ग्रेड दिया है, तो ठीक है, आप यहाँ पर पढ़ने के लिए जा सकते हैं। चलो इस ऑफिशियल वेबसाइट के नीचे में जाओगे तब यहाँ पर आपको मिलेगा PhD admission टेस्ट नोटिस। ठीक है, यह दरअसल अभी नोटिस ही आया है, आ, सीट का डिटेल इन्होंने नहीं दिया है। तो नोटिस में क्या बताया है एक बार देख लेते हैं। कहा है कि online applications are invited for PhD admission test PAT 2020, so 2020। और देखो 13 फरवरी को नोटिफिकेशन आया था, एडमिशन इनटू पीएचडी कोर्स इंटरेस्टेड, यानी कि जो कैंडिडेट इस यहाँ पर पढ़ने में रुचि रखते हैं वह फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं आ, हमारे ऑफिशियल वेबसाइट W W W dot B R A B U dot N E T से, और 15 फरवरी से वह ऑनलाइन कर सकते हैं और 10 मार्च तक वो लगातार ऑनलाइन कर सकते हैं। यानी कि पर्याप्त समय है, आप आराम से कीजिए। कल से शुरू हो जाइए, आज तो आप लोगों ने वैलेंटाइन डे मनाया ही होगा, तो कल से शुरू हो जाइए फिर से एक बार। तो फॉर्म भरिए कल से, और फॉर्म भरने में कोई दिक्कत होता है फिर आ, किसी तरीके की परेशानी तो आप मुझे बताना। चलो ये तो पहली यूनिवर्सिटी थी, अब चलते हैं दूसरी यूनिवर्सिटी की तरफ। दूसरी यूनिवर्सिटी हमारे पास है वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी। यह एक स्टेट यूनिवर्सिटी है और यह बिहार के आरा ज़िला में लोकेटेड है। ठीक है, पटना से मेरे ख्याल से 40-50 किलोमीटर की दूरी पर है यह विश्वविद्यालय, तो बहुत ज़्यादा दूरी पे नहीं है, आप जा सकते हैं। यहाँ से वैकेंसी दरअसल बहुत पहले आया था, तो आप यहाँ से नीचे जा कर के किस सब्जेक्ट में कितनी सीट है उसको आप यहाँ से देख सकते हो। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने डिटेल में बताया कि किस सब्जेक्ट में कितनी वैकेंसी है। आज हम लोग उसको कवर करने वाले नहीं हैं, आज हम लोग सिर्फ यह बात करेंगे क्योंकि इसका डेट एक्सटेंड कर दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हो 10 फरवरी को डेट एक्सटेंड किया गया था, अब आप 25 फरवरी तक फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, पहले सोशियोलॉजी में वैकेंसी नहीं था, लेकिन सोशियोलॉजी को ऐड किया गया है। उसके साथ साथ उर्दू में और पर्शियन में और हिस्ट्री में भी सीटें बढ़ाई गई है, स्पेशली एंशिएंट हिस्ट्री की बात की जाए तो। और पूरा यदि देखना है तो आप यहाँ से देख सकते हो डिटेल नोटिफिकेशन। यहाँ से आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का लिस्ट वगैरह मिल जाएगा, किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें हैं उसको आप देख लीजिएगा। और फॉर्म भरने में आपको लगेगा दो हज़ार रुपया, जो कि बहुत ज़्यादा है, इतना पैसा नहीं रखना चाहिए था। यूजीसी को तमाम इन ऐसी विश्वविद्यालय पे कमांड करना चाहिए, ये लोग मनमाना फ़ी रखते हैं। दो हज़ार रुपये है। E B C and E W S and S C S T and disabled and women candidate के लिए पंद्रह सौ है। And candidates exempted from PAT, it means if you have qualified your UGC NET JRF or CSIR NET JRF, then you are in exempted category already, then you have to pay 1000 rupees. So आप देख सकते हो कैसे पे करना है। Uh, here is the account name and account number and IFSC code, और otherwise you can pay from your Bhim, Bhim और गूगल पे और पेटीएम और फोन पे ETC और net banking is also available here. So this was uh, all about Veer Kunwar Singh University Ara. So now come to the next uh, uh, PhD admission. So the next uh, university we have is Jadavpur University, and this university is awesome university. You know, uh, यहाँ पे आप देख सकते हो लिखा इन्होंने N I R F India ranking 2020, fifth in university, seventeenth in engineering and twelfth in overall category. यानी भारत में जितने भी शिक्षण संस्थान हैं उनका जब रैंकिंग किया गया तो पूरे भारत में बारहवें नंबर पे आया। इसमें इंजीनियरिंग का, साइंस का, टेक्नोलॉजी का, सबका मिला हुआ है। लेकिन केवल विश्वविद्यालय का जब यहाँ पर आकलन किया गया एन आई आर एफ के द्वारा, जब उसको रैंकिंग प्रोवाइड की गई तो पूरे पूरे भारत में पाँचवें नंबर पे है। पहले पे जामिया है, दूसरे पे जे एन यू है, तीसरे पे बी एच यू है, चौथे पे कोई और है, पाँचवें पे जादवपुर है। ठीक है, ये सब डी यू वगैरह सभी इसकी रैंकिंग बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। आपको यहाँ मौका मिले तो निश्चित तौर पे जाओ। यहाँ पे देखोगे, यहाँ से आप इसको डिटेल को आप डाउनलोड कर सकते हो। सो आप देख सकते हैं admission to the PhD program session January 2020-21, click here for detail. यहाँ पे क्लिक करोगे आप, यहाँ से सीधा चले जाओगे कहाँ, आ, आप चले जाओगे, एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा, फिर वहाँ से हम लोग देखते हैं। ये हो गया पीडीएफ डाउनलोड। इसको हम लोग थोड़ा सा कर लेते हैं बड़ा, ऑलरेडी तो ये बड़ा है ही, इतना में आपको दिखना चाहिए। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं सब्जेक्ट की। तो सब्जेक्ट में इन्होंने बात किया है बंगाली का, इकोनॉमिक्स का, एजुकेशन का, इंग्लिश का, हिस्ट्री का, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस का, फिलोसफी का, फिजिकल एजुकेशन का, संस्कृत का एंड सोशियोलॉजी का।
इतने सारे सब्जेक्ट हैं। तो इन सारे सब्जेक्ट में यदि आपका सब्जेक्ट है तो फिर आप तैयार हो जाइए, नहीं तो वीडियो को पॉज कीजिए, ख़त्म कर दीजिए, आप फिर क्यों देखिएगा। चलिए, लेकिन दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा यदि आपके कोई दोस्त इन सब्जेक्ट के हैं तो। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो बिल्कुल वही होगा, पचपन प्रतिशत marks and S C S T candidate के लिए पचास प्रतिशत मार्क्स आपके मास्टर डिग्री प्रोग्राम में होना चाहिए। उसके बाद बात कर लेते हैं प्रोसेस ऑफ एप्लीकेशन की बात करें तो कैसे फॉर्म को भरा जाए। W W W dot J A D U N I V dot E D U dot in पे जा कर के आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। आपको फ़ी देना होगा पाँच सौ रुपया सभी कैंडिडेट को, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, उन्हें पाँच सौ रुपया पे करना होगा। आप फॉर्म सबमिट करने की शुरुआत कर सकते हैं बारह फरवरी से। एंड कहा कि after the payment the downloaded form is to be submitted on and from, ठीक है, बारह फरवरी 2021 along with online payment receipt and all testimonial to the PhD cell arts Suvarna Jayanti Bhavan, ground floor, Jadavpur university, main campus, Kolkata. देखो यहाँ पर आपको भेजना होगा फॉर्म सबमिट कर करके आपके तमाम डॉक्यूमेंट्स को, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ तक कि ऑनलाइन पेमेंट रिसिप्ट को भी भेजना होगा स्पीड पोस्ट के माध्यम से। बारह फरवरी से आप शुरू कर सकते हैं भेजने के लिए। Last date of online payment की बात करें तो एक मार्च तक फ़ी पे कर सकते हैं और सबमिशन ऑफ फॉर्म तीन मार्च तक कर सकते हैं। तो फॉर्म भर के जितना जल्दी आप भेज दीजिए, आपके पास बहुत कम समय बचा है। चलो, following documents should be attached with application form. Application form के साथ आपको यह सारे डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं अटैच करके। Two passport size photograph, attested copies of all marksheets and certificates, Madhyamik admit card, certificate for verification of age, S C S T and O B C, otherwise whatever you are, so आपको कास्ट सर्टिफिकेट देना है। एंड नेट सेट, यदि आपने नेट किया है या फिर डब्ल्यू बी सेट किया है तब आपको देना है। यदि आपने एम फिल किया है जादवपुर यूनिवर्सिटी से तब तो कोई दिक्कत नहीं है, आप तो आप भर सकते हो। लेकिन जब बाहर से किए हैं तब आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी का पेपर और आपका टेस्ट वगैरह आपने जो कहीं पे दे करके लिया था, एडमिशन रिटन टेस्ट दे करके, तो वो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट दिखाना होगा ताकि आपको एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में रखा जाए। Online payment receipt downloaded from S B I server after online payment. So S B I का सर्वर है, वहाँ से ऑनलाइन पेमेंट करना है, ठीक है। Candidates will be selected through a written test of two hour duration. एक टेस्ट होगा, जो एम ए पास है उनके तो टेस्ट देना ही होगा। इकोनॉमिक्स के लिए ढाई घंटे दिए जाएंगे समय, बाकी के लिए दो घंटे, ठीक है। जिनके पास एम फिल है, नेट है, सेट है, जे आर एफ है, they will be in exempted category. It means you do not have to give entrance test.
Now here is some information related to exemption. So if you have MPhil and if you have NET then you should focus on here. देखो आप बंगाली में आप देखोगे, बंगाली में यदि आपने एमफिल किया है तो रिटन टेस्ट आपको आ, से एग्जेम्प्टेड होंगे, ऊपर में लिखा हुआ है। एंड नेट सेट है तो एग्जेम्प्टेड होंगे, तो ऑलमोस्ट सब्जेक्ट में एग्जेम्प्टेड ही हैं। ये इंग्लिश में भी एग्जेम्प्टेड हैं, हिस्ट्री में भी एग्जेम्प्टेड हैं, नेट सेट वगैरह एम फिल वगैरह है तो संस्कृत में भी हैं, जो सब्जेक्ट आप देख सकते हो सभी। चलो रेलेवेंट सब्जेक्ट यदि बंगाली में आपने एमए किया है तो आप किस किस सब्जेक्ट में फॉर्म भर सकते हो यहाँ पे, कंपेरेटिव लिटरेचर में, इंग्लिश में, संस्कृत में। यदि आपने फिजिकल एजुकेशन से पीएचडी सॉरी एमए किया है तो आप फिजियोलॉजी में, स्पोर्ट्स फिजियोलॉजी में, साइकोलॉजी स्पोर्ट्स में एंड साइकोलॉजी में, sports sociology, sociology sports medicine, sports science and sports management, sports journalism, bio mechanism, इन सारी चीज़ों में आप फॉर्म को भर सकते हो। रेलेवेंट सब्जेक्ट संस्कृत की बात करें तो कंपेरेटिव लिटरेचर एंड फिलोसफी में आप डाल सकते हैं। And relevant subject for sociology की बात करें तो सोशियोलॉजी का फॉर्म कौन कौन भर सकते हैं, पहला पॉलिटिकल साइंस वाले, हिस्ट्री वाले, आर्कियोलॉजी वाले, anthropology, geography, English, economics, comparative literature, Bengali, Urdu, similar discipline in social sciences and humanities. Women studies वाले भी भर सकते हैं, मीडिया स्टडीज़ वाले भी भर सकते हैं, ये सारे लोग भर सकते हैं सोशियोलॉजी वाले में, ठीक है। चलो आ, आगे बात कर लेते हैं, सीट के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा बहुत तो अच्छा होगा, ठीक है। बंगाली में आठ सीट हैं, आप जिस कैटेगरी के हो आप देख सकते हैं, यहाँ से बगल में कैटेगरी लिखा हुआ है, मैं उस पर चर्चा नहीं करूँगा। बंगाली में आठ सीट है, इकोनॉमिक्स में दस है, एजुकेशन में बारह है, इंग्लिश में ग्यारह है, हिस्ट्री में बारह है एंड लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में आठ है, फिलोसफी में बारह है। फिलोसफी का तो एरिया भी इन्होंने दिया है कि यहाँ यहाँ पे रिसर्च होगा। एंड फिजिकल एजुकेशन में दस है, संस्कृत में बारह है, सोशोलॉजी में चार है। हिस्ट्री में कितनी सीटें हैं? हिस्ट्री में बारह है, ठीक है। तो आपका जो भी सब्जेक्ट है आप देख लेना। और ये बाकी सारी चीज़ें जो वहाँ के स्टूडेंट वगैरह उनके लिए भी कुछ है और कुछ एलिजिबिलिटी वगैरह से दिया हुआ है, तो उसके लिए आपको ज़्यादा आवश्यकता नहीं है टेंशन लेने की। आप फॉर्म भरिए और भेज दीजिए डॉक्यूमेंट्स वगैरह। लास्ट डेट तो मैंने बता ही दिया एक मार्च तक, एड्रेस बता दिया कहाँ पे भेजना है। वीडियो को पॉज करके आप देख लीजिएगा, एड्रेस को लिख लीजिएगा, ठीक है। एंड uh, लिखा है और कुछ देख लेते हैं, शायद और भी कुछ इन्होंने दिया है। Candidates applying for seat reserve OBC वगैरह उनको तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगाना ही है। एंड uh, ये क्या है, as per circular BC government of West Bengal, the schedule caste schedule tribes of the state other than West Bengal are not entitled to get benefit of reserve quota in educational institution in West Bengal unless they can produce domicile certificate as a proof of residing. यानी कि आप दूसरे राज्य के हैं और बंगाल का आपके पास रेसिडेंट सर्टिफिकेट है तभी आप वहाँ रिजर्व कैटेगरी में रहोगे, अदरवाइज़ बिहार के कैंडिडेट रिजर्व कैटेगरी में वहाँ पे काउंट नहीं किए जाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। एंड, uh, उसके लिए तो आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह प्रोवाइड करना ही है, रिजर्व कोटा उन्हीं को मिलेगा। M Phil student of Jadavpur University who have successfully defended their viva voce examination and have valid continuing UGC fellowship, Maulana Azad या फिर जो भी हो, आ, उनको यहाँ पे आ, बुलाया जाएगा इसके लिए, ठीक है, direct. And an applicant shall not be considered for admission if she already called PhD program in other institute or in other department of Jadavpur University. किसी अन्य डिपार्टमेंट में ऑलरेडी कर रहे हैं तो आपको नहीं यहाँ पे एडमिशन मिलेगा। एंड she और he has not completed M A degree on और before the last date of submission of PhD application form, तो वो नहीं भर सकते हैं। यानी कि आप देख लो, आपने एम ए पास नहीं किया तो फॉर्म को आप नहीं भर सकते हो, ध्यान, ध्यान रखना इस बात को। एम ए हाल में किए हैं तो आप कर लीजिए। डेट्स ऑफ सबमिशन की बात तो मैंने बता दी आपको कब तक करना है, लास्ट डेट भी बता दिया। The remaining schedule for entire admission process is January 2021 will be notified later. बाकी चीज़ों के लिए बहुत, बहुत जल्द नोटिफाइड किया जाएगा। And all applicants must bring in a statement of purpose relevant for his or her intended field of research, not more than 500 words at the time of interview. So आपको अपना स्टेटमेंट ऑफ पर्पस यानी कि जो प्रपोजल होता है वह आपको लेकर के जाना है यहाँ पर। An application for PhD program in the department of economics shall be required to send two letters of recommendation in the prescribed format. यानी यदि आपको इकोनॉमिक्स में यहाँ पे पीएचडी करना है तो एक टू लेटर ऑफ रिकमेंडेशन चाहिए, एलओआर, ठीक है, जो प्रोफेसर से आप लिखवा करके कहीं से जहाँ से आपने पढ़ाई किया है वहाँ से आप भेज सकते हैं। कैसा होगा लेटर ऑफ रिकमेंडेशन, आप यहाँ से क्लिक करके लेटर ऑफ रिकमेंडेशन का उस हिस्से को देख सकते हैं, यह कैसा हो सकता है। तो मेरे ख्याल से इस वीडियो में जो भी चीज़ें थी हम सभी ने उसके बारे में विस्तार से चर्चा कर लिया है। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे एक नए नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपने एवं अपनों का ख्याल रखिए। Have a great day.